नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the final touch पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC MTS 2021 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ की, ठीक है। दोस्तों अभी अभी एग्ज़ाम आपका ख़त्म हुआ था और उसकी आंसर की अभी कुछ दिनों पहले जारी की गई, ठीक है। दोस्तों अभी उतना डाटा हमारे पास नहीं था इसलिए हम इसका प्रेडिक्शन नहीं दे पा रहे थे। तो जैसे ही हमारे पास कुछ डाटा हुआ और हमारे भी मेंस के एग्ज़ाम थे, सीजीएल मेंस का एग्ज़ाम था मेरा, तो इसकी वजह से मैं थोड़ा सा बिजी था, तो अभी फ्री हुआ हूँ। तो SSC MTS 2021 का जो फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ है उसको जो है लेकर के मैं सामने आया हूँ आपके, ठीक है। दोस्तों इसमें जो मैं कट ऑफ बताऊंगा ये आपकी tier 1 या फिर टीयर 2 के बाद की कट ऑफ नहीं है, ये आपकी फाइनल कट ऑफ है, ठीक है। मतलब कि अगर उतने या फिर उस रेंज में आपके मार्क्स बन रहे हैं then definitely जो है आप जो है एक सीट जो है ले लोगे, ठीक है। मैं ये कंसिडर करके चल रहा हूँ कि आपने हर एक स्टेट का जो है फिलअप किया होगा ऑप्शन, ठीक है, मतलब सारे स्टेट के को प्रेफरेंस में आपने दिया होगा, ठीक है। उस हिसाब से मैं आपको कट ऑफ बताऊँगा, ठीक है। एक चीज़ और दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही कि आप लोग जो है इस कट ऑफ को जो है देख करके जो है, ऐसा नहीं है कि आप अगर उस कट ऑफ से जो है 2 नंबर, 4 नंबर, 5 नंबर या 6 नंबर, इवन 6 नंबर कमा रहे हों तो आप जो है आगे डिमोरलाइज हो जाएंगे। ऐसा डिमोरलाइज करने के लिए ये वीडियो नहीं है। देखिए आपका जो भी आ रहा हो आप अगला स्टेज में अपीयर होने ज़रूर जाइएगा, ठीक है। बस ये एक रफ आइडिया के लिए है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा एक्सपेक्टेड कट ऑफ की ये वीडियो, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे ना कि ये बहुत सारे शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ था, तो ईजीएस्ट और हार्डेस्ट शिफ्ट जो है ना किस हिसाब से रही है उसकी हम बात करेंगे। दोस्तों इसमें इस साइड जो मैंने लिखा हुआ है ये टॉप की 5 हार्डेस्ट शिफ्ट हैं, ठीक है। ये टॉप 5 हार्डेस्ट शिफ्ट हैं और ये जो मैंने लिखा हुआ है ये टॉप 5 ईजीएस्ट शिफ्ट हैं, ठीक है। ये ईजीएस्ट शिफ्ट हैं, मतलब 5 जुलाई 2022 की जो शिफ्ट रही है वो सबसे ज़्यादा हार्ड रही है, ठीक है। कौन सी शिफ्ट? तो शिफ्ट थर्ड, ठीक है, सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट हार्ड रही है, यानी कि the hardest. उसके बाद 6 जुलाई की शिफ्ट 2, उसके बाद 8 जुलाई की शिफ्ट 2, उसके बाद 8 जुलाई की शिफ्ट 1, उसके बाद 21 जुलाई की शिफ्ट 3। वैसे ही अगर हम बात करें ईजीएस्ट शिफ्ट की तो सबसे ज़्यादा ईजी शिफ्ट रही है वो रही है 26 जुलाई शिफ्ट 3, उसके बाद 12 जुलाई शिफ्ट 1, उसके बाद 13 जुलाई शिफ्ट 2, उसके बाद 18 जुलाई शिफ्ट 2, उसके बाद 19 जुलाई शिफ्ट 2। तो ये ईजी, ये सारे जो है ये टॉप 5 हार्डेस्ट शिफ्ट हैं और ये टॉप 5 ईजीएस्ट शिफ्ट हैं। आप इसमें अपने अपने शिफ्ट के अकॉर्डिंग जो है आप देख सकते हैं कि आपका शिफ्ट किस में है। और बाकी जो शिफ्ट हैं वो सब जो है मीडियम जो है मतलब रही है, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा ना हार्ड रही है ना ज़्यादा बहुत ज़्यादा ईजी रही है, ठीक है। तो ये आपकी हार्डेस्ट और ईजीएस्ट शिफ्ट का जो है जो भी लेखा जोखा था मैंने आपके सामने रख दिया। देखिए दोस्तों हमारे जो एनालिसिस के अकॉर्डिंग जो है इस इन सभी शिफ्ट में जो है यानी हार्डेस्ट और ईजीएस्ट शिफ्ट में बहुत ज़्यादा का डिफरेंस नहीं रहा है, वही कोई 7-8 मार्क्स का डिफरेंस रहा है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा अंतर है, पेपर बैलेंस आया हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हम अब अपना एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकता है उसके हिसाब से।
देखते हैं। तो दोस्तों ये जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है ये आपका ये सामने कुछ इस तरीके से है, जैसे कि SSC MTS में दो कट ऑफ आती है, एक 18 से 25 एज ग्रुप के लिए और एक 18 से 27 एज ग्रुप के लिए। तो जो 18 से 25 एज ग्रुप के लिए यूआर की कट ऑफ है वह जो है 84 रहने रहेगी। फाइनल कट ऑफ की बात हो रही है, tier 1 की कट ऑफ नहीं है, tier 1 की कट ऑफ इससे काफ़ी कम रहेगी। ओबीसी की 83, ईडब्ल्यूएस की 82, एससी की 80 एंड एसटी की 72। मतलब इतने मार्क्स अगर हैं तो नौकरी आपकी पक्की है, ठीक है, 18 से 25 के एज ग्रुप में। यहीं 18 से 27 एज ग्रुप में अगर आप जाएंगे तो आपके मार्क्स जो है थोड़ा सा कट ऑफ जो है इंक्रीज़ होगा। मतलब कि अगर आप जन अनरिजर्व कैटेगरी से हैं तो आपके जो मार्क्स अगर 85 मार्क्स हैं then definitely you will get a post. उसके बाद ओबीसी की बात करें तो 84 कट ऑफ जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की 83, एससी की 81 एंड एसटी की 75, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ जो है कट ऑफ का लेखा जोखा रहने वाला है आपका 18 से 25 और 18 से 27 एज ग्रुप में, ठीक है दोस्तों। बहुत कंसाइज तरीके से मैंने आपको जो है एक रफ आइडिया दे दिया हुआ है कि मतलब देखो यहाँ पे आपका प्लस माइनस फोर का जो है वेरिएशन रह सकता है, ठीक है, यानी कि या तो पाँच चार तीन चार नंबर ज़्यादा हो जाए, तीन चार नंबर कम हो जाए, ये कट ऑफ ऐसे रहेगा, ठीक है। लेकिन जो है जनरल जो ट्रेंड रहेगा वो कुछ इसी तरीके का रहेगा कि आपका जो फाइनल, फाइनल कट ऑफ है, यानी कि जो नौकरी के लिए कट ऑफ आती है तो वो कुछ इस हिसाब से रहने वाली है। लेकिन आप जो फर्दर स्टेजेस हैं उसमें अपीयर ज़रूर हों, क्योंकि अभी सी जी एल 20 का फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, सी एच एस एल का फाइनल रिजल्ट आएगा, तो बहुत सारे लोग डी वी स्किप करेंगे, ठीक है। तो अगर आपके मार्क्स थोड़े से कम भी हैं तो आगे आपके चांसेस जो है बन जाएंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल है देन आप चैनल चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। जय हिंद।